How to place OCO orders. दोस्तों binance exchange के ऊपर stop loss और profit take दोनों orders at the same time कैसे प्लेस कर सकते हैं वो आपको मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। समटाइम हम कोई ओल्ड कॉइन बाय करते हैं तो साथ में लॉस से बचने के लिए हम stop loss भी लगा लेते हैं, लेकिन बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हमें पता भी नहीं चलता है कि वो ओल्ड कॉइन की जो प्राइस है पंप होकर दोबारा डंप हो जाती है, जिससे हमें प्रॉफिट नहीं मिल पाता है। ऐसा अमूमन होता है रात के वक्त या जब हम बिज़ी होते हैं, हम क्या करते हैं कोई भी कॉइन, cryptocurrency या ओल्ड कॉइन या bitcoin buy करते हैं और साथ में stop loss लगा लेते हैं कि जी फाइव परसेंट या टेन परसेंट अगर मार्केट डाउन हो तो हमारा जो ओल्ड कॉइन है वो ऑटोमेटिकली sell हो जाए, हमें लॉस ना हो। लेकिन what if अगर वही कॉइन पंप हो जाए और हमें प्रॉफिट ना मिले, तो इसके लिए stop loss और profit take दोनों ही लगाए जाते हैं। ठीक है, इसको ओसी ऑर्डर्स भी कहा जाता है, जो कि शॉर्ट फॉर्म है one cancel the other orders. इसको लगाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है कि binance exchange के ऊपर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद कोई भी कॉइन है, जो सपोज करें कि आपने bitcoin को ही आ, sell करना है या प्रॉफिट लगा, लगाना है, आपने वो सिलेक्ट कर लेना है अपनी cryptocurrency. उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे आना है जहाँ पे आ, sell बीटीसी और buy बीटीसी होता है। इसके अलावा इसकी जगह पे कोई भी ओल्ड कॉइन हो सकता है। ठीक है, मोबाइल के ऊपर भी सेम फंक्शन है कि मोबाइल के ऊपर अगर आप ओसीओ लगाना चाहते हैं तो ये सेम ही फंक्शन है, राइट। आपने क्या करना है कि यहाँ पे ओसीओ पे क्लिक करना है, यहाँ पे stop limit को ड्रॉप डाउन मेन्यू में जाके ओसीओ सेलेक्ट कर लेना है। कर लिया सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद ये वाली विंडो ओपन होगी। ठीक है, पहले ऐसी थी, मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना रहे। stop limit पे ये डिफॉल्ट सेटिंग में होती है, ये ऐसा होता है। ठीक है, stop limit अमाउंट टोटल। जब आप ओसीओ क्लिक करते हैं तो एक विंडो ओपन एक्स्ट्रा हो जाती है, एक ऑप्शन बढ़ जाता है। अच्छा, तो आपने सबसे पहले क्या करना है, फ़र्ज़ करें जी इस टाइम पे अभी जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, bitcoin की जो प्राइस है वो eight thousand one hundred thirty dollar है। ठीक है, मैं चाह रहा हूँ कि मुझे प्रॉफिट मिल जाए अगर ये 8500 पे जाए, राइट। मैं यहाँ पे 8500 लगाऊंगा। आपने क्या करना है, हाई प्राइसेस से नीचे की तरफ आना है। अक्सर आप कंफ्यूज हो जाओगे जी पहले stop loss वाली प्राइस लगानी थी कि profit take वाली लगानी है। सबसे पहले profit take वाली आपने लगानी है। ठीक है, आ, मैं चाहता हूँ जी मैंने ऑलरेडी जो bitcoin buy किया हुआ है मैं 8500 पे प्रॉफिट ले लूँगा, तो आपने मैंने यहाँ पे 8500 लगा दिया। ठीक है, सेकंड में मैं लगाऊंगा अपना stop loss. ठीक है, same like a stop loss आपने यहाँ पे फिट करना है कि जी अगर bitcoin की जो प्राइस है वो 7950 डॉलर पे डंप होती है तो मेरा कॉइन और ऑटोमेटिकली बिक जाए। ठीक है, ये हो गया सेकंड जो सेक्शन है वो फिल हो गया। थर्ड सेक्शन जिस पे लिमिट लिखा हुआ है ना, वो आप सेम अमाउंट भी लिख सकते हैं, लेकिन बेटर ये होता है कि आप तीन चार डॉलर के डिफरेंस से लिख दें या तीन चार सतोशी या व्हाटएवर जितना भी आपने डिफरेंस डालना है, ताकि इस अमाउंट के अंदर अंदर अगर प्राइसेस जाती हैं तो आपका ऑल्ट कॉइन बिक जाए, आपका bitcoin बिक जाए। तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा $7,940 That's mean 7950 dollar से लेकर 7940 डॉलर्स के बिटवीन में अगर आती है मार्केट तो ये मेरा bitcoin है वो ऑटोमेटिकली बिक जाएगा, ठीक है। अगर ये 8500 डॉलर पे पहले चला जाता है, पंप हो जाता है, तो मेरा फिर भी ओल्ड कॉइन जो है वो बिक जाएगा, ठीक है। bitcoin या ओल्ड कॉइन व्हाटएवर जो भी आप बाय कर रहे हो या sell कर रहे हो। इसके बाद जो अमाउंट लिखनी होती है कि आपने कितने अमाउंट के sell करने हैं bitcoin या कोई भी ओल्ड कॉइन, ठीक है। आ, मैंने जी 25% करने हैं। यहाँ पे आप इसको जित ज़ीरो पॉइंट टू वन जितना भी आप उतना ऐड कर सकते हो। ये आ गई अमाउंट और sell बीटीसी कर देना है, दैट्स इट, आपका ओसी ऑर्डर प्लेस हो गया। ये देखिएगा अभी ओपन ऑर्डर्स में आपने जाना है और देख लेना है कि आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होने के लिए ये वैसे ओपन ऑर्डर में चला गया है कि नहीं, ठीक है। तो इस तरह आप ओसी ऑर्डर लगा सकते हैं। ये देखिएगा ये लग चुका है लिमिट मेकर, इतनी अमाउंट के बीटीसी हैं। 8500 पे पहले अगर प्राइस चली जाती है तो मेरा ऑल्ट कॉइन बिक जाएगा, मेरा bitcoin भी बिक जाएगा, मेरी cryptocurrency बिक जाएगी। और अगर ये stop limit जो कि 7940 डॉलर पे लगाया गया है, इतनी अमाउंट का पहले ऑर्डर चला गया, नीचे प्राइस चलेगी तो ये पहले बिक जाएगा। याद रखिएगा इन दोनों में से जो ऑर्डर पहले एग्जीक्यूट हुआ ना तो आपका ओसी ऑर्डर फिलअप हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अगर पहले 8500 पे चला गया तो फिर डेफिनेटली आपका ये stop loss कैंसिल हो जाएगा, ये ऑर्डर जो ओपन ऑर्डर है ये ख़त्म हो जाएगा, कंप्लीटली एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर ये 7940 पे चला गया तब भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। होपफुली आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी, आपको पता चल गया होगा कि आपने profit take और stop limit कैसे लगानी है। अगर आपको लगता है कि आपको वन परसेंट भी नॉलेज मिला है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Happy trading, take care.